हेलो व्यूअर्स, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। जी हाँ, यहाँ पर हम बात करेंगे कुछ अलग हटके, कुछ साइंटिफिक चीज़ों की। हमेशा से हम सुनते आ रहे हैं कि lata mangeshkar के गले में कुछ ऐसा है कि हमेशा ही उनकी सुरीली आवाज़ निकलती है और उस सुरीली आवाज़ का हर कोई दीवाना हो चला है। जी हाँ, लेकिन बता दें कि जब से उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की थी तब से लेके और अब आखिरी गाना जब उन्होंने गाया था तब से ले तब तक एक ही आवाज़ में उन्होंने गाया, गाना गाया, एक ही स्केल पर वही आवाज़ और हमेशा वही आवाज़ गुनगुनाती थी, सुनाई देती थी। वो कोई भी गाना हो, वो चाहे लग जा गले हो या वतन वाला गाना हो या कोई भी गाना हो। तो आप लोग भी सोचते होंगे कि आखिरकार lata mangeshkar के गले में ऐसा है क्या, जिसको लेकर अमेरिका के साइंटिस्ट ने भी कह दिया था कि लता के वोकल कॉर्ड यानी कि उनके कंठ को हम खोल के देखेंगे कि आखिरकार किस स्केल पे ये गाना गाती है। तो चलिए, जो साइंटिफिक वाली बात है उस पर हम बात करेंगे, जो अमेरिका के साइंटिस्ट का कहना है उस पर हम कभी और बात करेंगे। लेकिन अभी साइंटिफिक रीज़न की बात कर ले तो बता दें कि कुछ लोग पैदाइशी पैदा होने के बाद ही गाना गाना सीख लेते हैं, तो कुछ लोग होते हैं जो गाना गाने की कोशिश करते हैं तो वही गानों की बैंड बजा देते हैं। तो उसी चीज़ के बारे में हम आपको बताते हैं कि कुछ ऐसे साइंटिफिक रीज़न होते हैं। हमारा गला भी उन्हीं लोगों की तरह होता है जो गाना गाते हैं, वही फेफड़े होते हैं और वही सारी चीज़ होती है। लेकिन यहाँ पर बात आती है एक ऐसे मांस की, एक ऐसे हिस्से की जो हमारे पी गले के जो गर्दन होती है पीछे, उस गर्दन पे चिपका रहता है। उस वजह से हमारा वोकल कॉर्ड गाने के लिए, अ, हमेशा एक्साइटेड रहता है और उसमें से मधुर आवाज़ भी निकलती है। तो ये चीज़ भी कही जा सकती है कि ये चीज़ गॉड गिफ्टेड होती है, क्योंकि अगर आप कभी गाना गाना, अ, सीखे और उसके बाद गाना गाए घर पे तो शायद आपकी बहुत बेसुरी आवाज़ निकले। लेकिन हो सकता है कि अगर आपका कोई भाई या बहन हो और वो गाना गाए तो उसकी आवाज़ बहुत ही सुरीली निकले। तो इस बात के पीछे बहुत बड़ा साइंटिफिक रीज़न है, वो हम आपको इस रिपोर्ट में सब कुछ बताते चलेंगे।
बता दें कि किसी भी गायक के शरीर का आकार आम इंसानों जैसा ही होता है। उसका फेफड़ा उतना ही बड़ा होता है जितना किसी अन्य इंसान का। यहाँ तक उसका गला भी, गले और मुंह में बातचीत करने वाली मांसपेशियों और ग्रंथियां भी एक जैसी और एक ही आकार की होती है। फिर कोई बेहतर क्यों गा लेता है? कोई गा ही नहीं पाता तो कुछ तो गाने के नाम पर बेड़ा गर्क कर देते हैं। आखिर जब गायकों के शरीर की संरचना आम इंसानों जैसी ही होती है तो वह बेहतर कैसे गाते हैं?
बता दें कि मैसाचुसेट्स जनरल अस्पताल के वॉइस सेंटर के निर्देशक डॉक्टर स्टीवन जिटलेस कहते हैं कि किसी बेहतर गाने या सुमधुर आवाज़ के पीछे वोकल मसल जिम्मेदार होती है। ये हमारे चेहरे के पीछे स्थित एक खास प्रकार की मांसपेशी है जो हमें बोलने और गाने में मदद करती है। यह आमतौर पर लैरिंक्स में होते हैं। लैरिंक्स को वोकल फोल्ड भी कहते हैं। ये वोकल फोल्ड सफ़ेद रंग के लिगामेंट से बने होते हैं। दो वी अक्षर की तरह दिखते हैं और एक पतली झिल्ली यानी मेम्ब्रेन से ढकी होती है। जब भी हम बोलते या गाते हैं या सफ़ेद रंग के लिगामेंट्स कांपते हैं यानी वाइब्रेट होते हैं, जो गायक जितनी ज़्यादा देर तक इन लिगामेंट्स को वाइब्रेट कर सकता है वह उतना बेहतर गा सकता है। इस वोकल फोल्ड यानी सफ़ेद लिगामेंट को अलग अलग तरह के कांपने या वाइब्रेट करने के लिए आपको मजबूत फेफड़ों की ज़रूरत होती है, क्योंकि जब फेफड़ों की हवा वोकल फोल्ड में पहुंचती है तब सफ़ेद रंग के लिगामेंट उसे ज़रूरत के हिसाब से मॉड्यूलेट करते हैं। कम या ज़्यादा यह हवा को लहराना हवा के मॉड्यूलेशन में लिगामेंट से निकलने वाली आवाज़ सुरीली लगती है। मुंह से निकलने वाली यह हवा और लहरती हुई ध्वनि लहर को कान आवाज़ समझता है। सबसे पहले ज़रूरी होती है सांस। कुछ भी बोलने, गाने, चलने फिरने या कोई भी काम करने के लिए ज़रूरी है सांस लेते रहना। बोलने और गाने में तो इसकी ज़रूरत सबसे ज़्यादा पड़ती है। फेफड़ों को कितना फुलाना है, कितना पिचकाना है, ये गायक बेहतर जानता है। इसके लिए वह अभ्यास भी करता है ताकि सांसों पर नियंत्रण कर सके। इस काम में डायफ्राम, पेट की मांसपेशियां, पीठ की मांसपेशियां और पसलियों के बीच मौजूद मांसपेशियां बहुत ज़्यादा मदद करती है। इनके साथ एक साथ काम करने की वजह से आपकी आवाज़ निकलती है। आप गा सकते हैं क्योंकि सांस को नियंत्रित करने में सारे अंग ज़रूरी हैं। फेफड़े से निकली सांस आपको वोकल कॉर्ड को सक्रिय करती है। वोकल कॉर्ड में छोटी छोटी मांसपेशियां होती है जिन्हें हमने पहले वोकल फोल्ड भी कहा है। ये लैरिंक्स में पाई जाती है। लैरिंक्स को ही आवाज़ का डिब्बा कहा जाता है। ये आपके गले में लटकती होती है जो आवाज़ को पैदा करती है। सांस इसमें आती है और वही सफ़ेद रंग के लिगामेंट उससे का कंपित होकर ध्वनि तरंगें निकालती है जो मुंह से बाहर आती है और कान उसे आवाज़ समझता है। आपने देखा होगा कि गायक अपनी आवाज़ को कभी लहराते हुए, कभी ऊंचा उठाते हैं, कभी एकदम नीचे, तो कभी देर तक ही स्वर में गा गाता रहता है। यह सब गायक कैसे कर लेता है? असल में यह कोई भी कर सकता है, लेकिन आवाज़ पर नियंत्रण पाने के लिए गायक अपने कई अंगों की क्रियाओं पर पहले संतुलन पाते हैं। इसके लिए वो बरसों अभ्यास करते हैं, मतलब रियाज करते हैं, या यूं कहें कि गाने की प्रैक्टिस करते हैं। कितना मुंह खोलना है, जीभ कितनी हिलानी है, सांस कितनी लेनी है और छोड़नी है, फेफड़े से निकली हवा का कितना हिस्सा गले में लेकर जाना है, यह संतुलन ही गायक को बेहतरीन बनाता है।
अगर कोई इंसान रोज़ गाता है तो वह एक बेहतरीन व्यायाम करता है। मान लीजिए अगर कोई अड़सठ किलोग्राम का व्यक्ति रोज़ एक घंटे गाता है तो वह करीब 140 कैलोरी बर्न करता है, जो साथ में अलग शारीरिक व्यायाम भी करते हैं। उन्हें और फ़ायदा होता है, अगर आप एरोबिक करते हैं तो आपके सांस लेने की क्षमता बढ़ती है, जिससे मांसपेशियों पर सकारात्मक असर पड़ते हैं। गाते समय शरीर के कई अंगों की मांसपेशियाँ काम आती है, इसलिए गाने में भी व्यायाम होता है और एरोबिक से भी मांसपेशियों का फ़ायदा होता है, इसलिए गाने में मदद मिलती है। जब हम बोलते हैं तब हमारे दिमाग का बायां हिस्सा सक्रिय होता है, क्योंकि यही हिस्सा किसी वाक्य को बनाने में मदद करता है। लेकिन जब हम गाते हैं या गाना सुनते हैं तब दाहिना हिस्सा सक्रिय होता है। यह लय और सुरों के लिए जाना जाता है, इसलिए आपको आपने कई बार देखा होगा कि कुछ लोग जो हकलाते हैं वो भी बेहतरीन गाना गा लेते हैं। कुछ लोग अपनी स्थानीय स्लैंग बोलनी बोली भूलकर शुद्ध हिंदी या अंग्रेज़ी में उम्दा गा लेते हैं, क्योंकि बोलने और गाने में दिमाग का अलग अलग हिस्सा काम करता है। संगीत से हमारे दिमाग की संज्ञानात्मक और तार्किक शक्ति को बढ़ाने में मदद होती है, सुकून पहुंचता है। इसके अलावा आप अगर गाने की अच्छी प्रैक्टिस करते हैं तो आपके हकलाने जैसी समस्या ख़त्म हो सकती है, आपके संचार की तकनीक सुधर सकती है। गाना गाने से इंसान ध्यान केंद्रित करना सीखता है। गाना डिमेंशिया के शिकार लोगों के लिए फ़ायदेमंद होता है। जी हाँ, ये तो हमने आपको साइंटिफिक तरीका बताया है कि किस तरीके से एक आम इंसान भी गायक बन सकता है। लेकिन अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं lata mangeshkar की, तो उसके बारे में भी बात करते हुए चलते हैं कि शायद उनके गाने गाने की वजह भी यही थी। उनके गले में एक ऐसा डायफ्राम था, एक ऐसी चीज़ थी जिस वजह से वो हमेशा से ही एक ही स्केल पर गाना गाती थी। बता दें कि एक समय था जब उनकी पतली आवाज़ को लेकर उन्हें रिजेक्ट कर दिया जाता था, लेकिन धीरे धीरे करके जब उन्होंने अपने आवाज़ पे काम किया तो भी आवाज़ पतली ही थी, लेकिन आज भी उसी आवाज़ को सुनने के लिए लोग बेताब रहते हैं, क्योंकि वो हमेशा इतना मधुर और सुरीला गाया करती थी कि लोग ऐसा हो ही नहीं सकता कि उनका कोई गाना नहीं सुने। ऐसे कितने अभिनेता है, कितनी अभिनेत्रियाँ हैं जिनकी प्लेबैक सिंगिंग की है lata mangeshkar ने, और वो आज अपने आप को बहुत ज़्यादा लकी महसूस करते हैं कि हमने lata mangeshkar के गाए हुए गानों पे लिपसिंग की है। लेकिन साथ ही साथ बताते चलें कि।
जैसे कि आपने सुना ही ये चीज़ कि हमारे गले में, हमारे फेफड़ों में क्या-क्या चीज़ें होती है जो शायद गॉड गिफ्टेड ही कहलाती है, क्योंकि ऐसा होता ही है कि कोई गाना बहुत अच्छे से सीख लेता है तो कोई गाना नहीं सीख पाता है। लेकिन गाना एक ऐसी चीज़ है कि जो अद्भुत ही इंसान के अंदर वो कैपेबिलिटी आ जाती है। किसी के पास, किसी टीचर के पास जाकर गाना सीखना ये बेवकूफ़ी कहलाती है, क्योंकि आपकी आवाज़ अगर अच्छी है तो आप कभी भी गाना गा सकते हैं, कोई और आपकी आवाज़ को अच्छा नहीं करेगा। लेकिन ये अद्भुत सा साइंटिफिक किस्सा जिसको आप lata mangeshkar से पूरी तरीके से जोड़ पा रहे हैं, ये आपको कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और बाकी खबरों के लिए बने रहिए NEXT9NEWS।